नमस्कार यूपी लाइव में स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ है आप बुलिटन की शुरुवात करते हैं स्वागी महत्पून खबर के साथ बता दे यूपती को जिन्दा जलाने का मामला जो उन्नाव से सामने आया उसमें यूपती के चाचा चाची को धंकी मिली है आरोपी यूबक के लिष्टदार दे रहे हैं धंकी को उन पर चाचा चाची को दी रही धंकी जीने नहीं देंगे और जीने नहीं देने और दुकान जलाने क ठुपी जंगर राज करते हैं यूपी विस जंगल राज का सामने आ रहा है प्रसून हमाएं सहयोगी उन्नाव से लाइव जुड़ गए हैं प्रसून इस पूरे मामले में अब एक और तथ सामने आया है कि पीडिता के परिवार वालों को धमकिया मिलना शुरू हो गई है और अब जैसे अगर इस तरीके के क्राइम की बात करें तो एक पैटन सा बनता ह को नजर आ रहा है पहले रेप होता है उसके बाद हत्या कर दी जाती है दरिंदिगी के साथ उसके बाद जब ये मामला उठता है मीडिया के सामने आता है कानूनी कारवाई होने की बात होती है तो परिवार वालों को धंकिया मिलनी शुरू हो जाती है परिवार वालों पर अटैक्स होने शुरू हो जाते हैं, एक पैटर्न के तहत वही चीज़ों हो रही जो लगातार हर एक केस में देखने को मिल रही है। इस यो पैम मौके पर पहुंचे हैं और उनसे सुरक्षा की भी बात की जा रही है, शायद उन्हें सुरक्षा भी महोया कराई जाएगी। से बात्चीत कर रही है, साथी साथ जो आरोपी शिवम है, उसके मोबाईल पर घटना वाले दिन, जिन दो लोगों से बात हुई थी, जो उसके साथी थे, उनको भी पुलिस ने अभी हिरासत मिलिया है, उनसे पूछताज कर रही है। इस पूरे घटना करम में अभी तक जो एसाइटी की टीम है, वो जाच अपनी तेज कर चुकी है, और साथी साथ जो दो अन आरोपी हैं, जो दो इस घटना से जुड़े हुए और लोग हैं, जिनकी मोबाईल पोन पर बात्चीत हुई थी, उनसे भी पुलिस कडाई से पू इस वज़े से एक बड़ी घटना, एक परिवार को जेलनी पड़ी थी, इस वज़े से सुरक्षा के अभी क्या कुछ, क्यूंकि अभी उन्होंने पुलिस को बता दिया किस तरीके से उनको धमकी मिल रही है, तो सुरक्षा मुहया कराई गई है या नहीं इस वक्त तक? डीके अगर पीडित परिवार की बात करें तो पीडित परिवार के जो व मा है, और जो सगे संस्मंदी वो इस समय लखनो में ही मवचूद है। यह जो मामला आया है, जो चाचा चाची का मामला है, उनका जो कहना है कि उन्हें धमकी दी गई है। तो उनसे तहरी ली जा रही है जिन लोगों ने धंकी दी है उनकी 90 पुलिस कर रही है और साती उनको भी सुच्छा अभी तक तो नहीं मौहया कराई गई है अगर वो सुरक्षा की मांग करते हैं तो अभी तक सुरक्षा मौहया है कि प्रसुन इस वक्त रुखना चाहेंगे आ अपैले की लिटा इंगे तुमको उठा लेंगे तुमको माट दा लेंगे तुमको जीने नहीं देंगे हमारे क्वाहिकी के लट्कीर है मुझे सगे चाचा है कांप Lewis अट लोग यो आपको पून कर रहा है जो उनके फूutive जो लड़का जलाया है उसके फूपा लोग क्या है कि जो है आपको दुकान भी जला देंगे आप लोगों को की यह फोंक लेंगे के जो इफनड़ित परिवार आपक की महिल शूंदाशें हमने सुनन हम ने से उना लां कि स classe के से परिवाल वाले को किमदा ह। पी था उनके परिवार में से एक सदस से हैं शायद उनके फूफा हैं जो फोन करके तरीके से डरा धमका रहे हैं दुकान फूख देंगे तुमको पूख देंगे मार डालेंगे इस तरीके के शब्दों का इस्तमाल करके मारने की धमकी दे रहे हैं इस पूरे मामले में अब प कि अगर हम बात करें तो वो इस समय यहां पर मौजूद हुए हैं उन्हों गटना इस्थल पर गए हैं गंगा घाट थाना चेटर का इमामला है वहां पर वो पहुंचे हैं साथी साथ सरकिल ऑफीसर भी मौजूद है और इस पूरे घटना करम पे जो चाचा चाती का भयान आय है उसके बाद में उन्हें सुरक्षा मोहिया करा जाने की भी है उनका कहना चाहिए उनका कि लिए शुक्रिया प्रसून आपका